हेलो फ्रेंड्स कैसे ही आप अभी मैं देखने वाली हूँ टिन फ्लेम सोर्मिट लव रिडिंग जिनके पॉसं थर्ड पार्टी में है उनके पार्टनर की कह एनरजी है और आप मेरी यूर्स की कह एनरजी है दोनों की हम देखेंगे पहले मैं टिन फ्लेम की कुछ मैसस देख कि छल्यें देखते हैं देखिए मुझे आपर दिखाई दे रहा है कि आपके पर्स थिती आपने मिस्टेक का अंदाज़ा है कि उन्होंने गलती की है और उस मिस्टेक से वह इन वह पास्ट में की थिया उंद्शा दूहर अब वह उसे सीख ले देगहां आप Oh उनको बहुत यह है कि कोई ऐसी सिजुएशन आपके परसन की लाइफ में बन रही है कि जिसमें वह अपने अपने अनर्जी और टाइम इंवेस्ट नहीं करना चाहते हैं और वह यह कहना चाहरे कि आप ही मेरी में प्रियोर्टी हैं बाकी और कोई नहीं और वह आपको गले लगाना चाहते ह है कि वह आपको अपनी लाइफ मानते हैं ठीक है यहां पर ऐसा मुझे दिखाई दे रहे है कि आपके परसन जो है वह आप से बार बार भागते होंगे आपको छोड़ करके चले आते होंगे आपको दोखा देते होंगे लेकिन वह यह कहना चाहरे कि मैं मतलब डर जाता हूं बहुत जदा आपके लिए मैं deep feeling रखता हों लेकिन आपका सामना नहीं कर सकता हूं यहां पर यह भी कहरे कि आभी मैं और जदा यह चीज़े नहीं कर सकता हूं और ना ही मैं आपने emotions छुपा सकता हूं आपके परसन जविब करते हैं आपको प्यार करते हैं आप पर ऐसा message मुझे एक और मिला है आपको बहुत दमिस करती हैं जैसा भी दिखाई दे रहा है कि वो ऐसा कह रहे है कि मुझे तो आपकी कंपनी चाहिए ठीक है आप मैं और वेट नहीं कर सकता हूं और दुबारा मैं ऐसा कोई मोका आपको नहीं दूंगा कि जिससे मुझे और सरमिंदगी महसूस हो ठीक है यहाँ पर आपके परस ऐसा भी कह रहे है कि मुझे बहुत सरमिंदगी महसूस हो रही है कि आप मेरी तर ध्यान ही देती है लेकिन प्लीज यह समझने की कोशिश कीजिए कि हर बार मेरी गलती नहीं होती है ऐसा हो कह रही है नेक्स्ट है आपके परसन को यह समझ में आगे है कि मैं अपने इरादे में फेल हो गया हूँ यानि कि जो भी मैं चाहता था उसमें मैं फेल हो गया हूँ आपके परसन को यह विश्वास है और यह समझ भी रही है कि जो वो इरादा रखते थे आपको नीचा दिखाने का आपको कंट्रो करने का मैनिपुलेट करने का वो उसमें फेल हो गई है इसलिए ऐसा कह रहे है कि मुझे इस चीज का अंदाजा है कि मैंने जो सोचा था वो सबकुछ गलत था ठीक है मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था तो यह थी आपके पर्सन की तरफ से मैसेज अभी हम देखते हैं टैरों से कि आपके पर्सन आपके लिए क्या सोचते हैं आप अपने पार्टनर के लिए क्या सोचते हैं ठीक है कई दिन हो गए थे मैंने वीडियो अपलोड नहीं की थी क्योंकि मैं थोड़ा बीजी थी और अ यह मैं आपके लिए कार्ड निकाल रही हूँ अब ही मैं आपके परसिंटी कार्ड निकाल हूँ प्रेकर परसिंट अब है देखिए, यहाँ पर मुझे ऐसा भी दिखाई दे रहे हैं, इसकी दोनों ही पार्टनर इतना इंट्रस्टेड नहीं हैं सिचुरेशन में, मुझे यहाँ पर यह दिखाई दे रहे हैं, कि सिचुरेशन तो चेंज होना चारी है, लेकिन आप लोग इंट्रस्टेड नहीं हैं, यहाँ पर अगर मैं आपकी बात करूँ तो मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहेगा है कि कहीं ने कहीं आपको अपनी value का पता चला है कि मेरे साथ में अभी तक बहुत बुरा चल रहा था और मैं जो deserve करता हूं वो मुझे मिला नहीं इसलिए आप यह सोच रहे हैं कि मुझे अ आप लोगों का कई जन्मों का साथ है आपका ठीकि यहाँ पर मुझे इसा दिखाई दे रहे हैं कि आप समझते हैं लेकिन फिर भी जो है आप एक नई शुरुआत करने के लिए रैडी नहीं है क्योंकि रिवर्स में आया है आप नहीं चाहते है इस परसन के साथ में आगे नई जिन्दिगी को शुरू करें यानि कि अभी तक आपकी लाइफ में आउफ रहते होंगे आपके परसन आते होंगे भाग जाते होंगे रनर चेजर वाली स्टोरी होगी ठीक है कुछ दिन रुखते होंगे फिर चले आते होंगे या आपस में लड़ाई जगड़ा करके आप लोग वैसे ही सेपरेट हो जाती होंगे ठीक है यहां पर कहने का मतलब यहां पर यह है कि अभी आप दोनों ही लेट गो करने की सोच रहे हैं या तो पास्ट को लेट गो करना चाहते हैं या फिर इस सिचेशन में नई बिगनिग आप लोग नहीं चाहते हैं वो हम आग इस परसन ने मुझे लटका के रखा है और मैं इस सिचुएशन में लटक का रहना पसंद नहीं करता हूं क्योंकि आपकी परसन दो सिचुएशन से डील कर रहे हैं यह दूसरी सिचुएशन उनकी फैमिली मेंबर्स हो सकती है या कोई जोग केर हो सकता है या कोई अधर परसन हो सकता है कोई भी हो सकता है लेकिन आप जो है आप सेकंड प्रियोर्टी पर अपने आपको फील करती है और आपकी परसन आपको पागल बताती है आपको जो है इतनी प्रियोर्टी देती नहीं है जितना आपको मिलना चाहिए तो इसी लिए जो है आप जो है कुछ नहीं कर जाते हैं, आप बिधके मrdis मांथ करते हैं, बस कету कि अमन्स देद शुचरा का शोच और लोगारी है। आगया इहां बज़ी बाद करूँ तो मुझे इसा डिखाई रहे कि कि आपके person को कोई ने कोई guidance मिल रही है यहां पर universe की तरफ से क्योंकि spread guides जो है उनको काफी guide कर रहे हैं और मुझे यहां पर यह दिखाई दे रहे हैं कि आपके person ऐसा सोच रही है कि भई मैं करू तो क्या करू उनकी intuition भी strong हो रही है दुसरा उनको spread guides उनकी intuition के माद्यम से कुछ guide कर रही हैं लेकिन वो आपको बताते नहीं है कि मुझे जो है यह information मिल रही है universe की तरफ से आपके person को ऐसा लगता है कि आप से बात करता हूं तो आप बहुत ज़्यादा गुस्ते में आती हैं लड़ाई चखड़ा करती हैं और आपके person को ऐसा लगता है कि मैं इस situation से निकल उससे निकलने के लिए उनको काफी efforts लगाने पड़ेंगे बहुत ज़्यादा strength उनको चाहिए और उस strength के दम पर ही वो आगे बढ़ ज़कती हैं लेकिन आपके person सोच रहे हैं कि मुझे करना क्या चाहिए क्योंकि वो यह सोच रहे कि अगर मैं strength लगाता भी हूं अगर मैं कर दिखाई दि e raha elly क्योंकि आपके person को स linen को समझ में तो सब कुछ आ रहा है वो बेकूफ नहीं है लेकिन वो बेकूफ बनकर के आपको दिखाती हैं कि मैं भात पागल हूं मुझे तो कुछ पता नहीं है सब कुछ आपको ऐसा लगता हो कि सबकुछ मुझे ही पता है ठीक है और मैं इस person को सही guide कर रहा हूं या कर रही हूं लेकिन आपके person को actual में सब कुछ पता है आपके person को सारी guidance मिल रही है लेकिन आपके person पागल बन करके आपको और भी पागल बना रहे हैं खुद भी पागल बन रहे हैं एक मतलब नाटक कर रहे हैं एक मुखोटा पहन रखा है उ मुझे समझ में नहीं आता है, आपको ऐसा पागल बनाती है, ऐसा मुझे यहां पर दिखाई दे रहा है, ठीक है, और आप उल्लू बन भी रहे हैं, इस परसन से, यहां पर सिच्वेशन कुछ ऐसी नजर आ रही है, आप अपने आपको काफी समझदार फील करते हैं, लेकिन य को डिले कर रहे हैं, ठीक है, उनको ऐसा लगता है कि मुझे सारे ओप्शन खुले रखने चाहिए, क्योंकि मेरा पार्टनर अगर मेरे साथ लड़ाई करेगा, जबकि वो भी करते होंगे, ऐसी बात नहीं है, उन्होंने पहले किया है, एक हाथ से तारी नहीं बजती है, पह पी सादेवी है, साइलें ट्रीटमेंट आपको दे रहे हैं, कि जैसे उनको कुछ पता ही नहीं है, कुछ भनकी नहीं है, और आपको ऐसा लगता है कि आपको वो लेटको कर रहे हैं, आपको प्रियोर्टी नहीं दे रहे हैं, जो आपको चाहिए, फर्स प्रियोर्टी वो आ मेरी वीवर्स के लिए दो काड़ मेरी वीवर्स के लिए दो काड़ देखिए आप काफी नर्चरिंग और के इंपरेशनलिटी के हैं आप शायद जो है मा बनना चाहते हैं कुछ आपकी ऐसी ख्वाइस है या फिर आपका मधरली नीचर है आप चाहिए मेल फिमेल कोई भी हो लेकिन आप काफी soft hurted person है kind hurted person है बहुत जादा जो है nurturing और caring personality की हैं लेकिन मुझे यह आप यह दिखाई दे रहे हैं कि आपको stability चाहिए आपको finance में stability चाहिए आप काफी grounded है या तो आपके पास में already stability है या फिर आप उस पर focused रहना चाहते हैं ऐसा मुझे यह आपर passerHHH , आपके person की तरफ से आपके person को clarity मिल ही किसी से चीज़ को लेकिर के कोई situation कोई कुछ लोग कि से अनको clarity मिल रही है और देखते हैं आपके person का देखे इंको universe की तरफ से message बार-बार मेल रहे हैं बंदेख्षा कर रहे हैं ने कies अई Wik het in parents भी मेल पार्टनर कैसा है किते ऐस नहीं से आंसे नहीं भाज तेक ईशले संये और जच्मेंट कर्द आप यह जच्मेंट करद आपके लिए यह वार और चान्स और थे लंऑ है, अपने आपको फूर्व कर दिखा Mayor ठीक है चलिए आपके लिए दोकार निकालते हैं यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहे कि हो सकता है कि आप मेरी वर्स ने अपने पार्टनर को ब्लॉक कर दिया हो आप काफी डिफेंस करके चल रही है आपको ऐसा लगता है कि आपके पार्टनर जो है वो बहुत सारे लोग करता है ट्रेस्ट करता है इसलिए आप इस पर्सन के सात में आगे बढ़ना पसंद नहीं करती हैं इसलिए कई कार्ड जो है रिवर्स में आई है और मुझेों यहाँ पर दिखाई दे रहे कि आप काफी डिस्टेश मिलें करके रखती हैं आप अपना ड्रे म disturbance for a reparative नहीं कई देखिए आपके परसन जो है वह आपके साथ में एक नए शुरुवात करना चाहते हैं आप तिन-टीन कार निकल आए अनके लिए आपके परसन मन हमन आपको बहल प्यार करते हैं लेकिन वो दिखाते नहीं हैं उनको असा लगता है कि आप उनको में आपको बहला चाहता या करती हूँ आपके person जो है वो खुद नहीं दिखाते हैं लेकिन आपके person आपको बहुत प्यार करती हैं क्योंकि two of cups के energy है आपके person चाहते हैं कि इसमें equal जिन्दगी की शिरुवात करें लेकिन यहां पर जो काड आया है आपका reverse में आये है नए सेरेसिक जिन्दगी को शिरुवात करने वाला reverse से आया है लेकिन आपके person जो है risk लेने की सूच रही है आपके person चाहते हैं कि एक और chance लिया जाए ताकि situation better की जाए और मुझे यहां पर आप क्या चाहते हैं आप उनको spy कर रहे हैं आप उन पर नजर बनाए हुए है कि इसकी life में क्या चल रहा है चाहे आपके person male female कोई भी हो सकते हैं आप जो है manifest भी कर रहे हैं आप जो चाहते हैं वो करना चाहते हैं लेकिन आपका एक तरफ से तो मन करता है कि मुझे इस person साथ नई जिन्दगी की शुरुआत करने चाहिए दूसरी बात आप सोचते कि लेट गो कर देना चाहिए छोड़ देना चाहिए इसको जो है ऑच कि उनकी तरफ से तीन तीन कार निकलतती है, देखिए यहां पर आपके परससे स्टेंड लेना चाहते हैं मुझे ऐसा दिखा है दिरे लेकिन थर्ड़ पार्टे की वजयed से स्टेंड नहीं ले पारे हैं वो अपने आपको change करना चाहते हैं लेकिन third party की वज़े से change नहीं कर पारे हैं वो celebrate करना चाहते हैं लेकिन third party की वज़े से दिक्कत आ रही है उनको वो जो है अपनी बात को रखना चाहते हैं लेकिन रखनी पारे हैं वो fully change होना चाहते हैं लेकिन होनी पार यहां पर मजबूरी मुझे दिखाई देरी आपके परसन की, आपके परसन को ऐसा लगता है, यहां पर किसी के लिए फैमिल मेंबर्स हो सकती है, उनका दिल आपके लिए धड़क रहा है, उनका दिल चाहता है कि आपको प्यार करें, क्योंकि बॉटम देख है, फोर पेंटेकल लेकिन वो अपने दिल की भावनाओं को दबा लेती हैं, छुपा लेती हैं, वो दिखाते नहीं हैं, कि मैं आपके लिए क्या फील कर रहा हूं, लेकिन आपके परसन बदल रहे हैं, मुझे ऐसा दिखाई दी रहे हैं, ठीक है, क्योंकि इनिवर्स का गाइड़ेंस उनको मि जाओंगो कहां पर, यहाँ पर सिट्विशन कुछ ऐसी नजर आ रही है, कि आपके परसन जो है, वो आपके साथ में आना चाहती हैं, लेकिन उनको डर लग रहे हैं, इसलिए वो अपने ओप्शन ओपन रखना चाहती हैं, अब मैं आपके लिए कुछ दो कार्ट निकाल ले आप चाहते हैं, आप उनसे बात करें कि मुझे प्यार चाहिए, मुझे प्यार क्यों नहीं मिल रहे हैं, मैं प्यार डिजर्व करता हूं या करती हूं, ठीक है, आप बहुत फास्ट उनसे बात करना चाहती हैं, यहाँ पर फिर से दलावर का काड़ा है, यहाँ पर भी दला एक दूसरे की भावनाओं को समझते हैं, यहां पर दोनों की situation एक जैसी है, लेकिन आपको अभी थोड़ी सी आपकी ego जो है बीच में आ रही है, और इसी वज़े से आपको ऐसा लगता है कि मैंने बहुत efforts लगा ली हैं, लेकिन यह person change नहीं होता है, लेकिन अभी यह person change होने के ready है, आप उनको ऐसा लगता है कि आप जो है ready नहीं है, ठीके, अब आप जो है यह सोच रहे हैं कि यह person फिर से मुझे दोखा देगा, cheating करेगा, फिर भाग जाएगा, इसलिए आप सोचते की let go कर देना चाहिए, और आप यह भी सोचते कभी कभी की बात करने चाहिए, भी हम एक दूसरे से बहत प्यार करती हैं, फिर क्यों नहीं हम आगे बढ़ पा रहे हैं, और कभी कभी आप यह सोचते की defense करके चलना चाहिए, मुझे block कर देना चाहिए इस person को, इस person से चुटकारा चाहिए, कभी आप code cutting करने की सोचते होगी, कभी आप और कोई technique अपनाने की सिक्षण करा हो जाए, लेकिन मैं बताना mainland है, कि आपके person की energy सेम सेम अभी आपके जैसी होती जारी है, कि आपके person आपके साथ में आना चाहते हैं, आप से प्यार करते हैं, लेकिन आप भी спасибо को प्यार करती हैं, लेकिन आप ढरते हैं, कि वा परसन मुझे छोड़ना ठीक है इसी तरह से आपके person के अंदर डर है सेम सेम जो है situation मुझे नजर आ रही है mirror कर रहे हैं आप लोग मुझे ऐसा दिखाई दे रहे है इसी वज़े से आप लोगों की दिक्कत आ रही है इसलिए आप अपनी energy को high vibration में ले जाए जिससे आपके person के energy भी automatic high vibration में जाए और person को कहीं कहीं यह एहसास दिलाए कि मैं आपके साथ में हूँ उनको इस बात का बहुत ज़्यादा जो है परवा है कि मेरे partner ने कभी मुझे छोड़ दिया तो फिर मेरा क्या होगा फिर मेरे साथ में क्या होगा फिर मैं कहां जाओंगा ठीक है तो आपको अपने partner को यह एहसा कराना है कि मैं हमेशा तुमारे साथ में हूँ ठीक है डिलिहों आपके परस ऐसा काहरें कि मेरे दिल 1500 क कारके करणा है घ्रे एक यह कुछ करूं यह एक कि हैरे हैं मैं एक हमें इस ऐसा बहुत सभी में नकि कुल कि के लिए रेडी हूं प्लीज मुझे समझने की कोशिश कीज़े ठीक है यहां पर ऐसा भी दिखाई दे रहे हैं कि वो ऐसा भगवान से प्रे कर रहे हैं कि कास अगर ऐसा हो जाए कि मैंने जो भी बुरा किया है जो भी आपके साथ गलत किया है वो वापिस ले लूँ ठीक है ऐ कि आपके परसन का दील और जो दिमाग है वो हमेशा आपके पास आपस आने के लिए करता रहता है आपके शब्द ऐसा कह रहे कि आपके शब्द जो है उनके माइंड में घूमते रहती है ठीक है और वाटान रहे के you inspire me आप उनको inspire करते हैं ऐसा वो कह रहे हैं और उसके ज़स्ट नेची है नौदर कंपेर्स टू यू आपका कंपेर्जन किसी से नहीं क्या सा सकता है अभी हम देखेंगे युनिवर्स की तरफ से मैसेज कि आप मेरी युवर्स के लिए क्या मैसेज आ रहा है युनिवर्स क्या मैसेज देना चाहता है अपरिल में रिबर्थ ठीक है शयद आपके लाइफ में नई बिगनी हुई होगी अप लोग दोनों पार्टनर पास में आयोंगे साथ आयोंगे नई शुरुवात हुई होगी मुझे यसा दिखाई दे रहे है डेथ और रिबर्थ आ यहां पर मुझे से दिखाई दे रहे है कि 23 October A और 21 जो है नॉमबर की में बात करूं यहां पर मुझे ऐसा भी दिखाई दे रहे है कि आपके परसन का या आपका जो बर्ड़े है वो आप सेलिबरेट करें ठीक है यहां पर मुझे ऐसा भी दिखाई दे रहे है कि आने वाले रिलेशन्शिप की फांडेशन को स्ट्रॉंग करेंगे ठीक है यहां पर मैं थोड़ा सा जो एक लेडिफाइग करना चाहूंगी 23 अप्टूबर और 21 नॉमबर की बीच में क्या होगा यहां पर वैसे क्लियर हो रहा है कि आप लोगों का हो सकता है बर्डे हो सकता है सेलिब्रेट करें आप लोग लेकिन फिर भी क्लेरिफाइग कर लेती है इसको देखिए यहां पर कुछ लोगों के लिए एंगेजमेंट और मैरे इसका ओफर भी आ सकता है या फिर जो है इसमें आपके रिलेशन्शिप में ग्रोथ और स्टेबिटी आपको देखने को मिलेग ठीक है क्योंकि काफ़ पेन दिया है इस रिलेशन्शिप ने आपको हो सकता है किसी की तवित्पी खराब हो सकती है या पर मुझे ऐसा दिखाई दिया है क्योंकि 10 of swords के कार्ड है ठीक है कुछ आपको health issue भी हो सकती है आपको यापकी person को health issue भी हो सकती है और यह किस वज़े स होगा कुछ आपकी life में अडचने भी आ सकती है आप celebrate तो करेंगे उस दोरान ताइम जो है आपकी life में third party का involvement होगा जिसके वज़े से आप लोग पेन में भी जाएंगे या पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहे कि 23 October से 21 November के बीच में आप लोग की life में आप चाहेंगे कि आपक कि engagement मेरी कुछ लोगों की हो सकती या family कोई get together हो सकता है या फिर आप लोग growth और stability की तरफ आगे बढ़ना चाहेंगे लेकिन third party की वज़े से आपकी life में दिक्कत आएगी आप पेन में जाएंगे आपको लगेगा कि सब कुछ फिर खतम हो गया है आपको ऐसा feel होगा और कर लेती हैं देखिए यहां पर आप अपने relationship की foundation को strong करने के तो सोचेंगे लेकिन यहां पर मुझे मई में ऐसा लग रहा है कि आपको ऐसा feel होगा कि कोई एक partner जो है वो काफी time से आप वेट कर रहे हैं कि सब कुछ ठीक हो जाए ठीक हो जाए लेकिन कोई एक partner यहां पर कि चीटिंग दोखा मुझे यहां पर दिखाई दे रहे हैं ठीक है और काफी कोशिश भी की जाएगी कि से relationship को बचाया जाए और किसी से advice भी लेगी सकते ही आप लोग मुझे यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर युनिवर्स का message यही मिल रहा है कि आ आप एक परसंग काफी वेट कर रहा है और एक परसंग दोखा दिये जा रहा है दूसरा परसंग जो इस शादी को बचाने की कोशिश कर रहा है यहां पर हायरोफेंट का काड़ है यह यह वह सकता है यह किसी से advice भी ले रहे हूं यहां पर मुझे ऐसा भी दिखाई दे रहे five of swords क्यों हो रहा है यहां पर देखिए एक परसन जो है न वो यहां पर चीटर एक परसन है जो यह जिद पर आड़ा हुआ है कि मुझे तो बस इसको अपनी life में लाकरी रहना है ठीक है उसको आराम से कुछ नहीं चाहिए उसको जबरदस्ति चाहिए देखिए यहां पर वो ब पाने की चाहत है हासिल करने की चाहत यहां पर मुझे दिखाई देखिए बस और कुछ नहीं है उसको और कोई मतलब नहीं है आप अच्छे समझते होंगी कि आपकी life में आप ऐसा कर रहे हैं यहां पर एक परसन जो है वो दोखा देता है बार बार और और रनर चेजर वाली सिच्वेशन कुछ ऐसी नजर आ रही है लेकिन यहां पर युनिवर्स आपको यही कहना चाह रहा है कि ऐसे कब तक चलेगा इस सिस्टम को यहां पर क्लोज करो और इसकी फांडेशन को स्ट्रॉंग करो ठीक है वहने यहें लड़ाई जगडा बंद करो और यह थर्ड पार्टी के वज़े से लड़ाई जगडा और जो क्योंकि यहन पर धरदेशन का कार्डब कार्ड भी आया मैं बताईं यहां पर फिरसे आपकी लाइफ में October और November के मन्त में भी आप लोगों के लाइफ में थर्ट पार्टी के उज़े से दिक्कत होगी यहाँ पर ऐसा दिखाई दे रहा है फिर फिर आप लोग क्योंकि बटम दे के दा हर्मिट और हर्मिट मोड पर चले जाएंगे सोचेंगे कि क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए ऐसा मुझे यहां पर दिखाई दे रहा है ठीक है तो यह थी आपकी रिडिंग चलिए कुछ मैसेज देख लेती हैं उनकी तरफ से आपके पार्टनों की तरफ से कुछ मैसेज देख लेती हैं देखिए आपके परसन को ऐसा लगता है कि आप उन्हें बुला रही है पुकार रही है ठीक है और आपकी परसन को ऐसा फील होता है कि आप उनके पर नजर रख रहे हैं उनकी लाइफ में क्या चल रहा है क्या नह रहे हैं कि आपक शो है माफ़ी मांगना चाहती है कि मैं आपको अपने आप से दूर कर देता हूं मैंने बता है नियुक्त्र रग्नर्चेजर ये स्टोरी सिम आपर ये काड बी कफैस्ट्य रहे हैं काफो पैस्ट्रेक्शनेट फिल कर रहे हैं आपके person चाहते हैं कि आपके person के आप उनसे बात करें, ठीक है, और next है, आपके person आपसी काफी jealousy रखती हैं, इसके लिए माफी माँगरे हैं कि मैं आपसे बहुत jealousy रखता हूं, ठीक है, आपके परसन ये भी कह रहें कि आपको उनके लिए सब कुछ है बाके चीजे बाद में है आपके परसन ये भी कह रहें कि अगर आपको स्पेस चाहिए अगर आपको टाइम चाहिए अगर आपको स्पेस चाहिए टाइम चाहिए तो मैं आपको देने के लिए रेडी हूँ ठीक किया है अपके परसन को यह पता है कि आप उनकी कियर करते हैं जाहां का EK67 करते हैं दिखा नदिखाएं लेकिन आपको उनकी परवा championships ठीक है तो ये थी आपकी रिडिंग I hope guys ये रिडिंग आपसे राजन थे राजन थे राजन थे प्लीस दो लाइक शेर और सब्सक्राइब मैं चनल थैंक्स वाचिंग तिल नेक्स्ट व्डियो टेक केर बबाई